सब्सक्राइब करें Hindustan News24 और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
भारत और वेस्टइंडीज ए के बीच खेला जा रहा अभ्यास मैच रोमांचक मोड़ पर पहुंच चुका है। आपको बता दें, टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी भारतीय टीम ने स्टार बल्लेबाज रोहित शर्मा और चेतेश्वर पुजारा की शानदार पारियों की बदौलत दो सौ संतानवे रन बनाकर पारी घोषित कर दिया था। चेतेश्वर पुजारा 100 रन बनाकर रिटायर्ड हर्ट हुए थे, जबकि रोहित शर्मा ने अड़सठ रनों की शानदार पारी खेली थी। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं भारतीय टीम यह मुकाबला जीत जाए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वहीं दूसरी तरफ भारत के जवाब में बल्लेबाजी करने उतरी वेस्टइंडीज ए टीम का कोई भी बल्लेबाज ज़्यादा देर तक भारतीय गेंदबाजों के सामने नहीं टिक सका और पूरी टीम पहली पारी में मात्र एक सौ इक्यासी रन पर सिमट गई। वेस्टइंडीज ए की तरफ से केवम होज एकमात्र ऐसे बल्लेबाज रहे जिन्होंने इक्यावन रनों की अर्धशतकीय पारी खेली। इसके अलावा कोई भी वेस्टइंडीज ए टीम का बल्लेबाज बड़ी पारी खेलने में कामयाब नहीं हो सका। यानी पहली पारी के आधार पर भारतीय टीम 116 रनों की बढ़त बना चुकी है। भारत की तरफ से ishantsharma, umeshyadav और kuldeepyadav ने तीन-तीन विकेट झटके, लेकिन हैरानी की बात यह है कि भारतीय टीम के मुख्य तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी के अलावा ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा के हाथ एक भी विकेट नहीं।